सब्सक्राइब कीजिए आयुर्वेट समाधान को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे सबसे पहले हेल्थ के वीडियोज आप देख सकें दोस्तो तिल का इस्तिमाल कई सारे पकवानों में स्वाद बढ़ाने के लिए किया जाता है तिल मीठे और नमकिन दोनों ही बेंजरों में डाला जाता है लेकिन क्या आपको पता है तिल खाने से ना सिर्फ स्वाद मिलता है बलकि सेहत को बहुत सारे लाब मिलते हैं आज हम जानते हैं तिल और तिल के तेल के फाइदों के बारे में सबसे पहले है यह pregnancy में बहुत फायदे मंद होता है तिल में folic acid प्रचुर मात्रा में होता है जो गर्वती स्त्रियों के लिए फायदे मंद है जिसे बूण्ड के विकास में मदद मिलती है सिर्फ तेल के बीजी नहीं बलकि तिल के तेल से बनाई गई जो चीजें हैं वो भी pregnant इसे बच्चों की हड़ियां मजबूत बनती हैं, आईरुवेट के अनुसार तिल का तेल ठंडा होता है, इसे बच्चों की ग्रोथ बढ़ाने में मदद मिलती है, अगला है खराब कॉलिस्टॉल लेवल को कम करता है, तिल में फॉलिक ऐसेड अच्छी मातरा में होता है, साथ जैसे ये दिल की बिमारियों से पचाय रखता है, स्ट्रोक आने के बाद मदद करता है, रिसेर्च बताते हैं कि स्ट्रोक आने के बाद ब्रेन में ब्लड सर्कुलेशन का फ्लो कम हो जाता है, ऐसे आहलात में तिल बहुत ज्यादा लावकारी होता है, ये रक्त प्रभा को साथ ही इसमें magnesium होता है जो ना सिर्फ blood circulation को बहतर बनाता है बलकि जो neural impulse है उसको भी मजबूत बनाता है दोस्तों ये cancer से भी बचाता है research के अनुसार तिल में anti-cancer property पाई जाती है जिस कारण ये फैंपडों के cancer, prostate cancer, leukemia यानी blood cancer और pancreatic cancer से सुरक्षा प्रदान करता है साथ ही इ antioxidant body में cancer cells को बढ़ाने से रूपते हैं साथी cancer को पैदा करने वाले chemical से भी बचाने का काम करते हैं ये बच्चों की हड्डियों को मजबूत बनाता है तिल में dietary protein और amino acid अच्छी मात्राम होते हैं ये acid और protein बच्चों की हड्डियों को मजबूत बनाते हैं लगवक 100 ग्राम तिल के बीज खाने से 18 ग्राम प्रोटीन प्राप्त किया जाता है इससे नहीं सिर्फ बच्चों की हड्डियों मजबूत बनती हैं बलकि उनके शारीरिक विकास में मदद मिलती है दोस्तों आयर्वेज समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताएन उसके बैत जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेर कीज आयर्वेज समाधान क्योंकि आयर्वेज समाधान है हरुक कनितान